नमस्कार, mubh media में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अभिषेक तिवारी। खबर BSSC अभ्यर्थियों से जुड़ी हुई है। आखिरकार BSSC आयोग अभ्यर्थियों के साथ इस प्रकार का खेल क्यों कर रहा है? हम ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि एक संस्कृत में एक कहावत है, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, प्रत्यक्ष की प्रमाण की क्या आवश्यकता है। देखिए, जिस प्रकार से BSSC दफ-, BSSC आयोग को लेकर के लगातार रोड पर प्रदर्शन हो रहे हैं, कार्यशैली पर सवाल खड़े हो रहे हैं, साथ ही साथ अभ्यर्थियों को लंबे समय से यानी 2014 इंटर स्तरीय बहाली की मैं बात कर रहा हूं, जिसकी प्रक्रिया अभी तक लंबित रखी गई है, अभी तक उस प्रक्रिया को पूरी नहीं की जा सकी है। BSSC दफ्तर की तरफ से एक नोटिफिकेशन अभी बीते रविवार को आया था और उस नोटिफिकेशन में 1218 नए अभ्यर्थियों की बातें रखी गई थी। बारह से नौ, बारह से अठारह नौ नए अभ्यर्थी उसमें आ गए थे। उसके बाद भी BSSC अभ्यर्थी लगातार सवाल कर रहे थे। उनका मानना था कि आखिरकार किस प्रकार से, किस आधार पर ये कहां से 1218 नए अभ्यर्थी आ गए हैं। हालांकि सूचना में BSSC आयोग अपनी तरफ से सब कुछ स्पष्ट कर चुका है। BSSC आयोग है और आयोग के चेयरमैन अध्यक्ष जो चाहेंगे वही होगा। तो ऐसे में BSSC ने सूचना जैसे ही जारी किया, आखिरकार बिहार में जो नहीं होने वाला था वैसा परिदृश्य निकलकर सामने आया। बच्चे रोड पर आए और काफ़ी लंबे स-, समय बाद बच्चों ने BSSC आयोग के खिलाफ रोड पर उतरकर प्रदर्शन किया। अब देखिए, एक और ऐसा ही पत्र मेरे हाथ लगा है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, सबसे अहम खबर BSSC आयोग से जुड़ा हुआ। इस पत्र को देखने के बाद शायद आपको भी अंदाज़ा हो जाएगा कि आखिरकार क्या खेल BSSC आयोग तमाम अभ्यर्थियों के साथ कर रहा है। देखिए आप अपने स्क्रीन पर इस पत्र में साफ-साफ लिखा गया है कि ये पत्र किस संदर्भ में है। ये पत्र में रोल नंबर भी लिखा गया है। हमने पहले आपको यह भी खबर दिखाया था कि आखिरकार रोल नंबर को लेकर के लगातार BSSC अभ्यर्थी परेशान हैं और आयोग जा कर के, आ, वो आवेदन कर रहे हैं, जिनका सारा डॉक्यूमेंट यानी सारा कागज कागजात जो हैं वो खो गए हैं। इसको लेकर के BSSC ने बड़ा स्टैंड उठाया है और जितने भी 1218 नए अभ्यर्थी जो निकलकर सामने आए हैं, जिनका मुख्य परीक्षाएं अभी ली जानी है, उनमें, अ, उनको अब बाई पोस्ट घर तक रोल नंबर के साथ में BSSC दफ्तर सूचित कर रहा है। सबसे बड़ा सवाल तो आखिरकार यह है कि BSSC दफ्तर लगातार इस सवाल के घेरे में रहता है। 2014 की यह बहाली है और अब तक इस बहाली की प्रक्रिया को पूरी नहीं की जा सकी है और ऐसे में BSSC आयोग के द्वारा बाई पोस्ट तमाम 1218 अभ्यर्थियों के घर भेजा जाना, और बाई पोस्ट का मतलब आप समझ सकते हैं इस जमाने में बाई पोस्ट यानी जो चिट्ठी पहुंचाने वाले कर्मी होते हैं वो कितने सुस्त नजर आते हैं। ये वही BSSC दफ्तर है, ये वही BSSC आयोग है जो तमाम प्रक्रियाएं ऑनलाइन कर चुका है, डिजिटल हो गया था, लेकिन हम सब धीरे-धीरे बदलते परिवेश में ढलने की कोशिश करते हैं। BSSC उससे निकलने की कोशिश कर रहा है। BSSC लगातार डिजिटल होने के बावजूद एक बार फिर से बाई पोस्ट आपके घर तक आपकी कागजात आपके रोल नंबर के साथ में भेज रहा है। खबर और खुशी उन तमाम अभ्यर्थियों के लिए ज़रूर है जो 1218 नए अभ्यर्थियों की को सूची बनाकर जारी किया BSSC आयोग ने। लेकिन जरा सोचिए, अगर आपके घर तक अगर यह सूचना नहीं पहुंच पाता है, आपका रोल नंबर बाई पोस्ट जो ये पत्र है नहीं पहुंच पाता है, तो क्या कुछ होगा, कैसे आप परीक्षा में बैठेंगे? आखिरकार BSSC क्यों बाई पोस्ट भेज रहा है, इसके पीछे के पूरा खेल पहले समझिए। बाई पोस्ट भेजने के पीछे का रीज़न यह है कि बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी होंगे या फिर बहुत सारा ऐसा इलाका है बिहार प्रदेश में जहां पर बाई पोस्ट आज भी अगर आप चिट्ठी आज भेजते हैं तो महीनों दिनों बाद आपको मिलेगी। और ऐसे में 4 तारीख तक अंतिम फॉर्म यानी अंतिम आवेदन करने की तिथि निर्धारित कर दी गई है। अगर आपके घर पहुंचते पहुंचते अगर 4 तारीख बीत जाता है तो BSSC क्या करेगा? आपने कभी सोचा है कि अगर कुछ वैसे इलाके होंगे जहां पर चिट्ठी पत्री नहीं पहुंच पाए तो BSSC क्या करेगा? आखिरकार BSSC जब ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया था वो भी 2014 में, तो अब तो हम 2021 में आ गए हैं। ऐसे में ऑनलाइन सबका रोल नंबर के साथ में सूचित क्यों नहीं कर देता है? सबको आप नोटिफिकेशन के जरिए अपने वेबसाइट पर अपलोड क्यों नहीं कर देता है? और, और कोई माध्यम यानी फ़ोन नंबर के द्वारा या फिर ईमेल क्यों नहीं कर रहा है? बाई पोस्ट आप तक खबरें क्यों भिजवा रहा है? देखिए, एक बात साफ है कि अब तक जितनी भी जानकारी मेरे पास आई है उनमें तमाम जितने भी अभ्यर्थी हैं सबका कहना है कि सिर्फ और सिर्फ बाई पोस्ट ही हम तक यह खबर पहुंची है, हम तक यह पत्र पहुंचा है, जबकि ऑनलाइन करने के लिए BSSC आयोग मेल भी कर सकता है या फिर BSSC आयोग लगातार जिस प्रकार से सक्रिय रहा है वो मैसेज करके भी आपको आपकी सूचना आप तक पहुंचा सकता है, लेकिन BSSC आयोग ऐसा नहीं कर रहा है। जानते हैं आखिर BSSC आयोग ऐसा क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि जैसे ही 4 तारीख बीत जाएंगे, अगर उसके बाद 1218 अभ्यर्थियों में से बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होंगे जिनके घर तक बाई पोस्ट यह पत्री चिट्ठी जो है चिट्ठी पत्री नहीं पहुंच पाएगी, वो फिर से एक बार पटना, माफ़ कीजिए, वो फिर से एक बार पटना में प्रदर्शन करेंगे या फिर पटना हाईकोर्ट का रुख करेंगे। बच्चे कोर्ट जाएंगे, कोर्ट जाने के बाद फिर से वो इस पूरे मामले को BSSC आयोग लंबित कर देगा।
चौदह सालों के बाद भी BSSC आयोग शायद यह नहीं चाहता है क्या कि इस लंबित प्रक्रिया को जल्द से जल्द समाप्त कर ये तमाम काउंसलिंग कराकर सभी को पद पर नियुक्त कर दिया जाए। आखिरकार बहाली बहाली की जो प्रक्रिया है वो इतने दिनों से क्यों अधड़ में लटकती नजर आ रही है? बार बार अपने हम स्क्रीन पर यह चला रहे हैं पत्र, जरा इस पत्र को गौर से आप भी देख लीजिए। और बारह सौ अठारह सूची में अगर आपका भी नाम है तो घर बैठकर इंतजार मत कीजिए, बल्कि आप ट्रेस करने की कोशिश कीजिए कि आखिरकार आपका जो बाई पोस्ट चिट्ठी पत्री आपके घर आने वाला है वो कब तक आ जाएगा। क्या चार तारीख से पहले आपको मिल जाएगा या फिर चार तारीख ऐसे ही निकल जाएगी? अगर चार तारीख निकल गई तो फिर आप क्या करेंगे? आप ये खुद घर में बैठकर तय कर लीजिए, क्योंकि BSSC आयोग की तरफ से इस संदर्भ में कोई भी सूचना जारी नहीं की गई है। और एक बार फिर से मैं रिपीट कर दूं कि अभी तक किसी एक अभ्यर्थी ने इस बात की पुष्टि नहीं की है कि उसको बाय मेल या फिर मैसेज के जरिए या खबर उस तक पहुंचाई गई हो कि उसका भी बारह सौ अठारह में सूची में नाम है और उसका रोल नंबर ये है। अगर कागजात भुला गया है या फिर कागजात गुम हो गया है तो आप इस तरीके से इस पत्र को लेकर के भी आ सकते हैं। देखिए, इस पत्र को एक बार फिर से हम अपने स्क्रीन पर दिखा रहे हैं और ये वही पत्र है। इसमें आप विषय में देखेंगे तो वी संख्या करके छः जीरो छः जीरो एक एक चार प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त मुख्य प्रतियोगी परीक्षा 2014 का ऑनलाइन आवेदन अविलंब भरने के संबंध में दिया गया है। और जो भरने की जो तारीख है वो प्रतियोगी परीक्षा 2014 में उत्तीर्ण पाए गए हैं। संशोधित परीक्षा फल आयोग की वेबसाइट, आधिकारिक वेबसाइट पर मिलेगा। दिनांक उन्नीस नौ दो हज़ार इक्कीस को यह अपलोड किया गया था। अब ऑनलाइन आवेदन भरने का जो समय है इस पत्र में वो बीस नौ दो हज़ार इक्कीस से चार दस दो हज़ार इक्कीस तक का ही समय आयोग की तरफ से आपको दिया गया है। तो आप ज़रा यह तय कर लीजिए कि अगर बारह सौ अठारह अभ्यर्थियों में अगर उस सूची में आपका भी नाम है तो BSSC दफ्तर किस तरीके से खेल कर रहा है। अगर सूची में नहीं नाम है, जो बच्चे, जो अभ्यर्थी लगातार काउंसलिंग की प्रक्रिया के इंतजार में हैं, अगर आ, अगले महीने अक्टूबर यानी नवंबर महीने में काउंसलिंग प्रक्रिया को लेकर उत्साहित हैं कि शायद काउंसलिंग की प्रक्रिया हो जाए, तो ऐसे में अगर चार तारीख के बाद जिनके घर बाई पोस्ट अगर यह पत्र पहुंचेगा तो क्या वो कोर्ट नहीं जाएंगे, और जाएंगे तो क्या यह मामला अधड़ में नहीं लटकेगा? जरा आपके मन में भी अगर कोई सवाल उत्पन्न हो रहा हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट करें, हमें बताएं आपके सवाल क्या हैं, उस पर जवाब तलाशने की कोशिश हम लगातार करते रहेंगे। BSSC अभ्यर्थियों से जुड़ी हुई हर एक मुद्दे को अपने चैनल के माध्यम से हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर एक खबर सबसे पहले हम आप तक पहुंचा पाने में सक्षम हो सकें। फिलहाल आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.